नेक्स्ट देखें बच्चों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, इसमें भी ग्राफ्स हैं, आपने ग्राफ प्लॉट करने, एक है graph y equals to x cube, वो मैंने आपको अभी समझाया था y equals to x cube ये ग्राफ होता है। एक ग्राफ है y equals to under root x, y equals to under root x का ये ग्राफ होता है। ये दोनों ग्राफ आपने याद कर लेने, इनको प्लॉट कर लेना है। अब देखो इन दोनों को प्लॉट करने के बाद अगर आप गौर करो, ये दोनों ज़ीरो ज़ीरो से स्टार्ट हो रहे हैं, ये इन दोनों का कॉमन पॉइंट जो होता है वो वन होता है। दोनों वन वन पे ये सेम इक्वल हैं जो आपस में आपको इक्वल वैल्यू दे रहे हैं, ठीक है। अब इसके रिस्पेक्ट से हम इसकी लिमिट्स निकालते हैं। ए पार्ट में जो चीज़ कैलकुलेट करनी थी उस थ्योरम से वो चीज़ लिखी, ये वाली टर्म तो एज इट इज़ आती है। वाई की लिमिट हमें फंक्शन की फॉर्म में चाहिए। इस वाले ग्राफ से नोट करो बच्चों, ये वाला अपर फंक्शन है, upper function under root x है, ये वाला लोअर फंक्शन है, तो ये वाली अपर लिमिट होगी, ये वाली लोअर लिमिट होगी। ये वाली अपर लिमिट थी तो आपने वाली अपर लिमिट लिख दी, ये वाली लोअर लिमिट थी तो ये आप लोगों ने लोअर लिमिट लिख दी। अब y की लिमिट तो आप लोगों ने लिख दी, x की लिमिट पॉइंट की फॉर्म में चाहिए। ये वाली चीज़ बच्चों आपके पास x axis होती है। मैं यहाँ से x की लिमिट देखती हूँ पॉइंट की फॉर्म में क्या आ रही है। X की लिमिट पॉइंट की फॉर्म में देखिए कहाँ से कहाँ तक है, x zero से स्टार्ट होकर वन तक जा रहा है, इसका मतलब x की लिमिट ज़ीरो से वन है, तो x की जगह उसकी लिमिट लिखती है, आपका आंसर आ गया। यहाँ पे दोनों फंक्शन y की फॉर्म में दिए हुए थे, इसलिए बच्चों आसानी से हमने यहाँ से y की लिमिट निकाल ली। अभी मैंने आपको ऊपर समझाया था, हम इस चीज़ की हेल्प से अगले फंक्शन में x की लिमिट निकाल सकते हैं। प्रोसीजर क्या होता है, ये वाली चीज़ को इक्वल टू वाई के रखना होता है आपने। यहाँ से इसकी power one by two equal to y थी, तो मुझे x की वैल्यू चाहिए, मैं बोथ साइड से स्क्वायर ले लेती हूँ, स्क्वायर से ख़त्म हो जाएगा, यहाँ से इसकी जगह लिमिट आ जाएगी x इक्वल्स टू वाई का स्क्वायर। अब इसके रिस्पेक्ट से जो फंक्शन बनता है उसको नेक्स्ट वाले में आप ऑपोजिट साइड पे पुट करते हो। यहाँ पे अगर अपर लिमिट थी तो नेक्स्ट वाले में उसको लोअर लिमिट में पुट कर दोगे कि एक्स की लोअर लिमिट इसके रिस्पेक्ट से ये निकल आई है। इस फंक्शन से भी आप x की अब दूसरी लिमिट निकालोगे। ये टर्म थी, both side one by three power ले लो, इसकी पावर वन हो जाएगी, इसकी पावर वन बाई थ्री आ जाएगी। इसके रिस्पेक्ट से x की दूसरी लिमिट y की पावर वन बाई थ्री निकली है, ये लोअर में आ रहा था तो वो अगले में जाके अपर में आ जाएगी, तो यहाँ से इसकी अपर लिमिट ये आ जाएगी। X की लिमिट अब फंक्शन की फॉर्म में आ गई है, हमें y की लिमिट चाहिए पॉइंट की फॉर्म में। पॉइंट की फॉर्म में देखिए y भी जीरो से लेके वन तक जा रहा है, इसलिए आप y की लिमिट लगा दोगे जीरो टू वन, तो ये बच्चों इसका आंसर आ जाएगा। उसके बाद बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है। ट्वेंटी फोर में ठीक है y equals to x cube, फिर वो वाला y equals to x cube plot करोगे, y इक्वल टू जीरो है, y इक्वल टू जीरो यहाँ पे होता है, ये y एक्सिस है आपका। x इक्वल टू टू का मतलब है यहाँ कहीं जीरो पड़ा हुआ एक्स एक्सिस पे, यहाँ कहीं वन है, यहाँ कहीं टू है, एक्स इक्वल टू टू वाली एक लाइन है, ठीक है। अब बच्चों जब फंक्शन इस फॉर्म में आ रहा हो तो अपर लिमिट लोअर लिमिट देखते हो, लेकिन अगर फंक्शन लेफ्ट राइट की फॉर्म में आ रहा हो तो लेफ्ट लिमिट और राइट लिमिट देखते हो। अगर मैं यहाँ से गौर करूँ तो बच्चों अब देखिए अब हमने यहाँ से इन दोनों की लिमिट्स निकालनी है। पहले पार्ट में उसका फॉर्मूला आपने लिखा, पहले हमें y की लिमिट चाहिए। अब देखिए y की लिमिट उन्होंने हमें क्वेश्चन के अंदर दी हुई है कि y ज़ीरो से है और y एक्स क्यूब है, तो यहाँ से डायरेक्ट हम लिख सकते हैं कि y की लिमिट ज़ीरो से लेके एक्स क्यूब तक जा रही है। हमें x की लिमिट पॉइंट की फॉर्म में चाहिए, x की लिमिट देखें पॉइंट की फॉर्म में चाहिए तो x axis पे देखें x ज़ीरो से लेके टू तक जा रहा है, इसका मतलब x की लिमिट ज़ीरो से टू है, आप x की जगह उसकी लिमिट पुट कर दोगे तो ए पार्ट का आंसर आ जाएगा।
अब बी पार्ट पे आए, बी पार्ट पे ये सारे टर्म एज इट इज़ लिखी। पहले हमें एक्स की लिमिट चाहिए, एक्स की लिमिट के लिए देखो यहाँ पे फंक्शन आ रहा है, फिर प्रीवियस क्वेश्चन की तरह इस चीज़ को इक्वल टू वाई रखोगे, यहाँ से एक्स की लिमिट निकालोगे, वाई की पावर वन बाई थ्री आ जाएगी। अब ये अपर जगह पे आ रही थी, जब नीचे इसकी लिमिट पुट करेंगे वो लोअर जगह पे आएगी। ये अपर थी, इसकी नीचे लिमिट पुट की तो लोअर जगह पे देखें एक्स की लिमिट इसके रिस्पेक्ट से आ गई वाई की पावर वन बाई थ्री। अगर एक्स की एक लिमिट ये आ गई, एक्स की दूसरी लिमिट हमें क्वेश्चन के अंदर दी हुई है, वो लिमिट आप अपर लिमिट में पुट कर दोगे। वाई की लिमिट चाहिए, अब वाई को गौर करें वाई कहाँ से कहाँ तक जा रहा है, वाई ज़ीरो से जा रहा है। अब देखें वाई की लोअर लिमिट ज़ीरो उन्होंने हमें क्वेश्चन में दी हुई है। वाई की दूसरी लिमिट के लिए हम यहाँ से वाई की लिमिट निकाल सकते हैं। एक्स की वैल्यू टू थी, इसके अंदर अगर मैं टू पुट करूँ टू की पावर थ्री हो जाएगी, वाई की अपर लिमिट यहाँ से आ जाएगी मेरे पास एट पॉइंट की फॉर्म में। तो यहाँ बच्चों ये वाला क्वेश्चन भी कंप्लीट हो जाएगा आपके यहाँ, ठीक है। देखिए यहाँ मैंने पुट करके भी बताया वाई की लिमिट एट आ जाएगी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है। ट्वेंटी एट में देखिए अब थोड़ा चेंज है। ट्वेंटी एट में आपको उन्होंने y equals to one minus under root x square दिया हुआ है। बच्चों अगर इस चीज़ का मैं बोथ साइड स्क्वेयर लूँ, एक्स को इधर लेके आ जाऊँ तो मेरे पास ये सर्कल की इक्वेशन बन जाएगी। सर्कल की ऐसी इक्वेशन है जिसका रेडियस मेरे पास वन है। तो ये देखिए इसको मैंने प्लॉट कर लिया कि बेसिकली बनता मेरे पास सर्कल है, लेकिन हमने फर्स्ट क्वाड्रेंट को डील करना है। उसका रेडियस वन होने का मतलब है हर जगह से वन वन तक जाना है आप लोगों ने, ठीक है। एक भी लिमिट बता दी है वाई इक्वल टू ज़ीरो है, एक लिमिट बता दी ये वाला कर्व बन रहा है आपके पास under root one minus x square. आप वो थ्योरम का फॉर्मूला लिखोगे। फर्स्ट पार्ट में देखो पहले वाई की लिमिट चाहिए, वाई की लिमिट क्वेश्चन में दी हुई है कहाँ से कहाँ तक है, तो वाई की लिमिट उसकी जगह पे पुट कर दोगे। अब आपको देखो बच्चों एक्स की लिमिट चाहिए। एक्स की लिमिट के लिए देखो बच्चों जब इस टाइप की इक्वेशन आ रही हो, आप यहाँ से भी एक्स की लिमिट देख सकते हो, आप इस सर्कल से भी देख सकते हो। आपका जो एक्स है इस दफ़ा पूरे का पूरा सर्कल है, माइनस वन से लेके बच्चों वो वन तक जा रहा है, तो एक्स की लिमिट यहाँ पे माइनस वन से वन आएगी। अगर आपने सर्कल के थ्रू नहीं कैलकुलेट करनी है, आप इस वाली इक्वेशन से भी एक्स की लिमिट कैलकुलेट कर सकते हो। कैसे कैलकुलेट करोगे? अब देखो ये वाली इक्वेशन के अंदर उन्होंने खुद कहा है वाई इक्वल टू जीरो है। जब मैं इस वाली टर्म में y equal to zero put करूँगी या यहाँ पे y equal to zero put करूँगी तो वन माइनस एक्स स्क्वायर का under root equal to zero आ जाएगा। अंडर रूट खत्म करोगे तो यहाँ से एक्स की लिमिट प्लस माइनस वन आ जाएगी, तो डेट्स वाई एक्स की लिमिट प्लस माइनस वन आ गई। अब सेकंड पार्ट में देखें, पहले हमें वाई की लिमिट पॉइंट की फॉर्म में चाहिए। अगर मैं वाई को देखूँ, वाई जीरो से वन तक जा रहा था तो वाई की लिमिट जीरो से वन लगा दी। एक्स की लिमिट के लिए इस चीज़ को आप इक्वल टू रखो वाई के, यहाँ से अगर मैं इसको सोल्व करूँ तो ये वाई का स्क्वायर आएगा और यहाँ से एक्स का स्क्वायर आ जाएगा वन माइनस वाई का स्क्वायर और एक्स इक्वल टू आ जाएगा plus minus under root one minus y का स्क्वायर। प्लस माइनस के साथ आ जाएगी, प्लस वाली लिमिट ऊपर लिख दोगे, माइनस वाली लिमिट नीचे लिख दोगे, तो बच्चों यहाँ से आपका इसका बी पार्ट भी कंप्लीट हो जाएगा।